आप सभी लोगों को जय मसे की और नौ वर्ष की आप सभी लोगों को हरदीश शुक कर दोजार बीस में आप सभी लोगों का स्वागत है, प्रभू का धन्यवाद हो कि परमिश्वर ने 2020 के सुबा के समय परमिश्वर हमें प्रात्ना करने के लिए हमें अनुगरत दिया हम प्रभू के स्टूदी कर पा रहे हैं चलिए हम सबसे पहले वचन पढ़ेंगे ये जो है साल का ये आशिश वचन है क्या ही धन्य है हर एक जो योवक भे मानता है और उसके मारगों पर चलता है तू अपनी कमाई को निश्य खाने पाएगा तू धन्य होगा और तेरा भला ही होगा तेरे घर के बेतर तेरी इस्त्री फलवंत दाखलता सी होगी तेरी मेच के चार और तेरे बालब जलपाई के पौधे से होगे सुन जो पुरुष येहवा का भे मानता हो वह ऐसी ही आशिश आईगा यहवत तुझे सियोन से आशिश देवे और तू चिवन भर यरुशलम का कुशल देखता रहे वरन तू अपने नाती पोतों को भी देखने पाए इस्राइल को शान्ती मिले देख मैं शेग रही आने वाला हूँ परमेश्वा ने इस ने साल में परभु जी ने ये वाइदा दिया है हम सभी लोगों के लिए भाई बहनों के लिए ये आशिश वचन है परभु का धन्यवाद करे इस आशिश वचन के लिए परभु के स्तुति करे अब हम वचन पढ़ते हैं नए साल के लिए जो परमिशन ने वचन दिया है विवस्ता वी वरन 11 अद्या है उसका 10 सले के 13 वचन तक पढ़ते हैं देखो जिस देश के अधिकारी होने को तुम जा रहे हो वह मिस्तर देश के समान नहीं है जहाँ से निकल कर आए हो जहाँ तुम बीच भूते थी और हरे साग के खेत के रिती के अनुसार अपने पाउं की नलिया बना कर सीचते थे परन तुम जिस देश के अधिकारी होने को तुम पार जाने पर हो वह पहाडों और तरायों का देश है और अकाश की वर्षा के जलसे सिचता है वह ऐसा देश है जिसके तेरे परमेश्वर यवा के सुधी रहती है और वह वर्ष के आदी से लेकर अंत तक तेरे परमेश्वर यवा के दिस्टी उस पर निरंतर लगी रहती है और यदे तुम मेरी अग्याओं को जो आज मैं तुमें सुनाता हूँ थ्यान से सुनकर अपने संपोन मन्स और सर फ्रान के साथ अपने परमेश्वर यवा से प्रेम रखो और उसकी सिवा करते रहो तो मैं तुम्हारे देशे बर साथ के आदी और अंत दोनों समयों की वर्ष किली तेरे मैदान में खास उप जाओंगा और तो बेट भर खाएगा और संतुस्ट रहेगा तो परमेश्वर के लिए धन्यवाद हो जो निया साल होता है वो हमेशा नई शुरवार्वात को लेकर आता है एक नई खुशियों को लेकर आता है हैपिनिस और इस नए साल में परमिशन हम सभी लोगों को नए जोस के साथ भर देता है और जब हम 2019 में हम पीछे मुड़ कर देखते हैं तो क्या देखते हैं कि वहाँ पर बहुत सारी कम्या थी और कुछ असफलता थी अंसक्सेस्फुल रहे अपने काम में बिते हुए साल में हमने कितने मुश्किलों कर सामना किया कितनी हमने परिशानिया देखी हैं नुक्सानों को जھیला होगा लेकिन अब इस नए साल में हम परमिशन से प्राप्ना करतें कि यह सब ना हूँ यह जो साल है यह निया साल है जो 2020 है ये नियू यर एक blessing का नियू यर होकर बदल जा इश्यो मसी के नाम में परमेशर इस 2020 में bless कर दे और ज़र 2019 में जिस अधरिय काम को आप लोग जो छोड़ दिये थे या फिर आपसे हो नहीं सका था और उसको आप पूरा करना चाहते हैं और वह आपसे हो नहीं सका तो इस 2020 में निश्चे ही हम इस काम को करने के लिए परमेशर अनुगरा दे आप सबी लोगों को और परमेशर ब्लैस करे तो जैसे कि हम ने अस वच्छन में पढ़ा था इस्रैलियों के बारे में कि जो उनका समय था पिछला समय वो बहुत ही डावाट डोल रहता था परमेशर उनके जीवनों में बहुत सारे अग्बो दास्चरे करम किये सब कुछ परमेशर ने मुहिया करा के दिया लेकिन फिर भी वो परमेशर पर बार बार शक करते थे परमेशर की आग्या नहीं मानते थे वो भरोसा नहीं कर पाई परमेशर पर खाने के दिले बटेर दिया पानी दिया पिने के लिए जब जंगल के सफर में जब वो चल रहे थे तो वहाँ पिने के लिए पानी दिया खाने के लिए बटेर दिये इतना बड़ास्चरे करम किया परमेशर ने समुद्र को दो भाग कर दिया जो वाइदा किया हुआ जो देश है वो अपने सामने ही देख रहे थे लेकिन उसमें वो जान नहीं पा रहे थे वो क्यूं क्यूं नहीं जा पा रहे थे पार बर अविश्वास के कारण कोई भुरूसा नहीं कर पा रहे थे परमिश्वर के उपर पूर्ण रिदी से वो सिफ बार बार परमिश्वर की परिच्छा लेते थे और हमें दे ये दे हमें वो दे बस यही किया करते थे और उन्होंने अपने जंगल के सफर में शक किया भरोसा नहीं किया परमिश्वर पर लेकिन फिर भी पर्मेश्वर ने उनकी सारी जड़ितों को पूरा करके दिया लेकिन सब कुछ करके दिया और पर्मेश्वर पॉलरीती से भरोसा नहीं कर पाए पर्मेश्वर उनकी सुरक्षा करते थे, सब कुछ करते थे और जो इस्राइलिये थे उन्होंने परमेश्वर की हर एक अद्भूत कामों को देखा, अपनी आँखों से देखा, लाल समुद्र के बारे में हूँ, चैह मन्नों के बारे में, लेकिन एक जाती की रुप में वे परमेश्वर की आग्या को मानने और उसा बरूसा करने के हुआ जो देश में भी पहुँच पाएंगे या नहीं, उन्हें शक था, कि उस देश में हम पहुँच पाएंगे कि या नहीं पहुँच पाएंगे, और अब यर्दन नदी के टट पर हैं, और प्रदिग्या के हुए देश का सामने से देख रहे हैं, ऐहां पर कार करते समय परमेश्वर उनकी हर एक जरूरतों को पूरा करेगा बार बर वो इस्रेलियों को बोलता था और वहाँ परमेश्वर की पस्तिती उनके साथ रहेगी और परमेश्वर की सुरक्षा के घेरे में होंगे ऐसा और उसकी मृत्तियों के बाद इस्रेली उस वाइदा की जिन्दी की चुनोतियों से भरा हुआ है तो आज हमें उन बातों को याद करना चाहिए जब हम नए साल में प्रवेश करते समय उन बातों को याद रखे कि मुसा ने इस्रेलियों को उस वाइदा किये हुआ देश में प्रवेश करते समय दीते हैं आप की परमिश्वर आपकी हर एक जरुत को पूरा करेगा तो ये बात हमारे ले उतनी ही सच है जितना की उस समय थी उन लोगों के लिए जब मुसा ने बोला था तो ये जो नए साल में जब हमने प्रवेश किया है तो ये नया साल परमिश्वर ने हमें एक डान के रूप में दी है तो परमिश्वर ने मुसा के दोरा इसराईलियों से बात किया था कि आपको सब कुछ मिलेगा हर चीज मिलेगा तो उसी प्रकार परमिश्वर हमारी हर जुरतों को पूरा करने वाला है इस ने साल में और साल भर में हम परमिश्वर की इस साल में पूर्ण रिती से हम परमिश्वर की प्रेजन्स को हम महसूस कर पाएंगे उसकी पस्थिती को महसूस कर पाएंगे और उसकी पस्थिती हमारे घर में होगी चारोर तरह परमेश्वर सर्दूतों के बाड़ों में रखेगा और हमारे घर के चारोर परमेश्वर ने बाड़ा खड़ा कर दिया है और सुरक्षा में रखा है और विश्वास करें कि जब इस नहीं साल में परमेश्वर की इस प्रतिग्या के साथ इस वाइदे के साथ प्रवेश करें कि वह हमारी जरौत को पूरी करेगा और पूरी करता है और करेगा आगे भी परमेश्वर वही हमारा एक मात्र स्रोत है उसने अपने लोगों को सब कुछ दिया हर एक चीज़ दिया तो आपको भी देगा उनने इसराइलियों के लिए सब कुछ पुरा करके दिया वो कुड़ कुड़ा ऐसा कुछ किये सब कुछ दिया आज परमेशर पर जो इतना भरोसा रखते हैं तो क्या परमेशर आपको न देगा परमेशर इस नए साल में आपकी हर एक ज़रोतो का पुरा करने जा रहा है परमेशर आपको आशिश देने जा रहा है परमेशर आपको अपने स्वरगी आशिशों से आपको भरपुर करने जा रहा है इस नए साल के पहला दिन में, वचन में लिखा है कि आँखों ने नहीं देखा, कानों ने नहीं सुना, वो सब उनके लिए करेगा, वचन में लिखा है, तो आज, जो कानों ने नहीं सुना, जो आँखों ने नहीं देखा, ब्लेसिंग आपको, ऐसी ब्लेसिंग आपको देने मिलाता तो परमेशर इस नए साल में परमेशर आपके धन में आशिश करने जा रहा है यह सबसे बड़ा वाइदा और उसमें कभी दुख नहीं मिलेगा इश्यमसी के नाम में उसमें आशिशी आशिश होगी आनंद ले इस नए साल में परमेशर आपको ब्लेस कर रहा है परमेशर आपको बुद्धी दे रहा है परमेशर आपको अच्छा गुड हैल्थ दे रहा है परमेशर आप पर दया कर दिया है और परमेशर आपको ब्लेसिंग पर ब्लेसिंग पर ब्लेस टक इस संसार की अंत तक परमिशर आपके साथ रहेगा प्रभू आपको bless कर रहा है परमेशर की उपस्थिती पर बhurुसा रखे परमेशर आपको नित देखते रहती है आपको जाषते रहती है परमेशर ने आपको ये निया वर्ष दिया है उसका धन्यवात करे ये निया वर्ष है ये वर्ष ये निया साल ही नहीं एक परमेशर निया अवसर दिया है ये अवसर दिया है कि आप उसमें और पवित्र हो अभिशिक्त हो मिल मिला प्रकेश आपको परमेशर दिया है कि आप अपने आपको तियार करें परमेशर के आगमन के लिए परमेशर आपका नुग्रा दिया है और परमेशर के आगमन के लिए तियार होते जाए पवित्र होते जाए अपने अपको सौफ़े परमेशर के हाथों में परमेशर आपको उसके साथ-साथ आपके जीवनों में ब्लैस्बिंग करते जा रहा है इसने सालने परमेशन आपकी हर एक जनुरत को पूरा करेगा ये परमेशन का वाइदा है परमेशन का धन्यवाद करें प्रभू आपका धन्यवाद करते है प्रभू जी इसने साल ने प्रमेशन जो आप ने दान के रूप में दिया हम सभी को प्रमेशन ने इस साल प्रमेशन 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 प् प्रभय बैनों ने उस काम को 2020 में करने के लिए अनुगरत दीजिए इनके हाथों के कामों को bless किजे इनके धन्ठ को bless किजे इनके जेब इनके पॉकेट कभी खाली नहोने है पाई Mexico मसिदे ना में या अपने आशिश दी है रिसीव करें इनके परस कभी खाली नहोंगे ऐसा आ प्रभु जी आप इनकी हम एक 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 जरुतों को पूरा करने जा रहा है प्रभु जी वो जगत किसी भी प्रेकार का हो सकता है आप लोगों की जीवन में प्रभु वो सारी जरुतों को प्रमिशा पूरा करने जा रहा है श्मसी के नाम में थैंक यू जीज़ा सारी भलाईयो के लिए आपका धनिवाद करते हैं धन की आशिश आपके जीवनों में कर दिया है प्रभू आपका धनिवाद करते हैं जिसको चंगाई की जरत है परमिशन को चंगाई दे दिया है परमिशन का धनिवाद करते हैं चंगाई की आशिश दे दिया है परमिशन ने ब्लेस कर दिय आपके परिवार को ब्लेस कर दिया है आपके पत्नी को ब्लेस कर दिया है आपके बच्चों को ब्लेस कर दिया है परमेश्वर ने आपके धन्यवार तो प्रभुजी परमेश्वर कर वचाने के तो अपने कमाई को निश्चा खाने पाएगा और तो धन्य होगा और तेरा फला किये जाएंगे परमिशर आपको बूर परमिशर आपके साथ वायदा किया है आप अपने वर्क प्लेस में आशीशीत होंगे और परमिशर आपको आपके वर्क प्लेस में उचा करेगा ऐसा परमिशर काव questo है, प्रबु आपके जिधनों को bless कर रहा है, जिसके instrument नहीं है, उस inflammatory जितने भी कर्णसे प्रमिशन, उस कर्णडसे आपको छुटकारा देने जा रहा है, थेंकिय। जीस वर दे दिया प्रबु जी, थेंकिय। जीस नई सुबह के लिए प्रभू आपका दिनिवाद करते हैं किस नई सुबह में परमेश्वर इस सभी भाई भैलों के जीमिनों को आपने ब्लेस कर दिये प्रभू आपका दिनिवाद करते हैं प्रभू आपके स्तूति करते हैं यह नया साल प्रभू जी नई आशिश को लेकर आया परमेशा का यदि अब भैक के साथ चलेंगे उसकी आग्या को पालन करेंगे तो ऐसी आशीश की वर्षा आप पर होगी और आप परमेशा का भेमानते आग्या का पालन करते हैं और परमेशा आपको इस नए साल में प्रभू आपकी हर एक जूरतों को पूरा कर दिया है करके विश्वास कीजिए आपको दे दिया है इस साल में प्रभू आपको भुखा रहने की जूरत नहीं पड़ीगी क्योंकि परमेशन ने आपका इंतजाम करके दिया है आपके लिए advance permission ने आशिश दी रखी हुई है और आपको दे दिया शिमसी की नाम में in the name of Jesus Christ प्रभुजी आपके जीवनों में सारे दुख को खतम कर दिया है कुस्टो को खतम कर दिया है बिमारियों को दूर कर दिया है पैसो की कारण जो घर में दुख रहता था चिंती तरहते थे हैं वो सारी चिंताओं को दूर कर दिया है परमेशर आपके साथ है परमेशर आपको अच्छा अच्छी पत्मी देने जा रहा है परमेशर आपको निव जॉब के साथ ब्लैस करने जा रहा है शिमसी के नाम से इस नहे साल में इस साल में आपको न्यू बिजनिस खोले के लिए परमेशर और नुगरा दे रहा है वो न्यू बिजनिस इतना ब्लैसिंग देने जा रहा है कि आप सोच रही सकते वो जो आप छोटी सी चीजसे चोटी सी धनराशी के साथ जो आप अपने बिजनिस को स्टार्ट कर रहे हैं व वो आपका दिनिवाद करते हैं आपकी महमा करते हैं आपकी स्टूती करते हैं परमेशर पिता ये नया साल परमेशर पिता नए आशिश को लेके आया है पर वो आपका दिनिवाद करते हैं आपकी महमा करते हैं राजजाओं कर राजजा महमा मैं परमेशर आपका घा रहा है शुमसी के नाम में पर्मिशर ब्लेस करने जा रहा है आपको घर की हरे जुरतों को प्रमिशर पूरा करने जा रहा है छो चीज़ आप सालों से नहीं ले पाए है लो उश्राप को पर्मिशर ने तोड़ दिया वह बेबी के साथ प्रमेशन ब्लेसिंग करने जा रहा है इंदनी आप जीसस का प्रमेशन आपको आशिश कर दिया है आपका धन्यवाद करते है प्रमेशन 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 आपको देने जा रहा है आपके घर में शांती देने जा रहा है नुगरा के साथ प्रमेशन ब्लेस कर रहा है PRABU जी, THANK YOU JISUS सारी बलायों के ले प्रमेशा आपका दिने वाद करते आपने सारी प्रात्मों को सुलने है एज भाई वेनों के जीवन में यह सारी बलािसिंग को प्रमेशा आपने दे दिया आपका दिन Cara करते हैं मुईमा करते हैं प्रवेश्य पिता, सारी बुलाई के लिए दिन्वाद करते हैं, इस छोट इसी विंती को प्रवेश्य मसी के मीठे और पवित्तर नां से मांगते हैं, सुन और कभूल कर लिजे पिता, आमीन तो मसी में प्रिभाईयों बेहनों, आप सभी लोगों को फिर से एक बार, हैपी न्यू इयर, नवश्की, आप सभी लोगों को हारदिक शुब काम नाए, सभी को प्रमिश्वा ब्लेस करें, और आशिशीत करें, और इस नए साल की जो ब्लेसिंग की जो विडियो है, जो नए आप सभी लोगों को जय मसी की, और आप पर ये निये साल, खुश्यों का साल हो, ब्लेसिंग का साल हो, परमिश्वा आप सभी लोगों को ब्लेस करें, और आशिशीत करें, आप सभी लोगों को जय मसी की.